हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है विकास आजगी इस वीडियो में हम जानेंगे कि V-SIM की हम MB कैसे चेक करें, V-SIM में डाटा कैसे चेक करें कि कितना डाटा हमारा बचा है, कितना डाटा डेली आता है, आईए जानते हैं देखिए पहला तरीका इसका है, यहाँ पे आप application इस्टॉल कर सकते हैं क्योंकि इसके लिए application या WhatsApp हम दो चीजों का इस्तिमाल कर सकते हैं बस तो V-SIM यहाँ पे आप टाइप करें, Play Store में और V application को अपने phone में इस्टॉल कर लीजिए करीबन 46 MB का यह application है, मैं आपको दो तरीके बताता हूँ क्योंकि दूसरा तरीका थोड़ा आसान है, यहाँ पे मैं इसे open कर लेता हूँ, आप भी open कर लीजिए इसके बाद आपको इसे अपने V-SIM से verify करना पड़ेगा, open करिए इसे, open करने के बाद आपको अपना जो नंबर है, V-Number यानि जो आपको V-SIM का नंबर है, आपको यहाँ पे डालना है, enter करना है, मैं enter कर देता हूँ फिर आपको send OTP पे touch करना है, थोड़ा सा wait करना है, आपने जो नंबर दिया है, उस पे OTP आएगा, OTP मेरा verify हो चुगा है, और यहाँ पे आपको आपको आपका जो data है उपर ही दिख जाएगा, 2GB data left, मेरे को 2GB मिला है, इसका एक और तरीका है, simple तरीका है यह, आपको जाना है WhatsApp में, WhatsApp में जाने के बाद यहाँ पे आपको एक नंबर, यहाँ पे save कर लाएना, अपने phone में, 96-542-97-000, आप इसे save करें WhatsApp पर, और हाई लिखके भेजिए, अपने vSIM से, आपको verify करना पढ़ सकता है, यहाँ पे हाई लिखके भेजिए, आपसे आपका नंबर पूछेग आपको, तो माइ, यहाँ पे आपको मेरेगा पहले नंबर माइ बैलेंस, एक टाइप करिए, और सेंड कर दीजिए, थोड़ा से वेट करिए, और यहाँ पे आपको पता लग जाएगे, आपका में बैलेंस कितना है, देखे आचुका है, में बैलेंस 14 रुपे है, रेगुल पसंद आई है, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा